देखिए आज बन्याना पुलिस्टेशन में हमने और्गनाइस क्राइम की विरुद जो हम लोग अभियान चला रहे हैं उसके तहट एक अच्छी कारवाईगी जिसमें लगबग 11 किलो दूद और लगबग 600 ग्राम के असपास अफीम का में सीजर किया है उसमें उसके लगार के यहां पर आने का एक एक विक्ती थाज से यह सीजर हुआ है उसका नाम आम गुमराम है अ के बारे में लगाता हमें शिकायते ले थी और जो कर दो के मादम से रिक्वेस्ट है कि आपके यहां पर जो जैसल में जिली में कोई भी अवनाइस तरीके से अफीम का या फे ड्रक्स का का रोगार कर रहा हैं उसकी सूचना मेरी सीजी निंबर पर दे हम आने वाले समय में जैसल में जिली को ड्रक्स मुक्त पिनाने के लगाता किया गाओं के लेवल ते और जो इसका रूट था वो भी हमने वेरिफाई किया रेक्टी बीगी और उसके बाद यह कर भई हमें अपने हो जाएंगे और एक बार जब कारवई होगी तो डेफिनिली अच्छा मेसिज जाएगा जो आमजन है उनसे करे रिक्वेस्ट है कि इस अभर देश करें तो । हमारे कारवई कांवरे कांवर मेरे साथ अधथे प्रावड उसके प्रावधान और उसके प्रहड हो पहला ह। लास्ट येर से अगर अगर हम प्रियास करें तो हमारे कारवई काफी एंटी पेस्मिंग बढ़ी है तो मेरे इसाब से हमारा उदेश है सिर्फ कारवई बढ़ाना नहीं होना चीए हमारा उदेश होना चीए कि ऑगनाइज क्राइम स्पेशली ड्रक्स को हम लोग पुरीकर से करें इसके लिए लोग और प्रियास करेंगे और जो चोटे सीजर्स हों भी हम करेंगे इसे की यहां को नशे से दूर हम लेकि जा सके और मेरा आपके मादिम से यह भी लोगों से अपीर है कि अगर आपके इलाके में कोई बच्चा इस तरह की चीजों से ग्रसित है तो उसक करेंगे हैं तो वहां पर उसके लिए क्या स्पेशल गस्ट यहां पर हमें चोटी कॉंटिटी में ब्रक्स बिखनी सुचना मिल रही है उस पर हम लोग नजर उगडाए हुए हैं और जहां पर भी जो ऑगनाइस कराइम करते हुए जो बड़ा सीजर करने काम प्यास करेंगे इसके लावा जो चोटे सीजर भी हैं आने वाल टाइम पर करेंगे लिए कि पिलिस चुनाओ के अंदर इसके अब हमारा पूरा फोकेस जो है और इसके अलावा ड्रक्स के लावा भी और जो चोरियां जिलें में हो रही हैं स्पेशली कंपनियों के अंदर चोरियां और यह इसमें भी जो लोग और इस तरीके से काम कर रहे हैं इन दे सेंस की जुनोंने इसको अपना व्यवसाय बना लिया है उस पर हमारी कड़ी नजर है हमारी टीम्स लगी वही है आज उचना हम इकटी कर रहे हैं और आने वाले समय में किसी भी व्यक्ति को अपराद को व्यवसा आज बनाने वाला जो काम है वो नहीं होने लिए अनामिका जो अपरेशन चला देरो उसको यहाथ से शुमात होगी त्या कुछ उसके पहले से ही चल रहा था चुनाव जब थे उसी समय आईज साब की निर्देश तेगी ब्लैक शिशे की गारियां बिननंबरी गारियां जि को देखते विए इस साब निर्देश फरमाएते हैं और इसमें नेरा आमजन से भी रिक्वेस्ट है कि आप लोग इसको इस सेंस में लीजिए कि अगर कोई अपरादी अपराद करके काले शिशे की गाड़ी में जाएगा तो पुलिस उसके खिलाफ एक्टों कर पाएगी ज अपरादी तत्व के और जो अपना कामिन का जो एक धता पताने का प्रयास करते हैं तो उनको हमारा क्लियर कट मेसेज यह कि आप जल्द जल्द काले शिशे की गाड़ी आटा रिजिए अग्यता सीजरी कारवाई की जाएगी बिना नम्बरी जो गाडियां है स्पेशली जिले में देखा गया है कि आगे की तरफ नम्बर होता है पीछी नम्बर नहीं होता है तो यह कहीं ने कहीं उस वेक्ति के मानसिक्ता दिपको दुर्शाता है कि वो जब को अपराद करें तो कोई में को उसकी पहचान ना कर पाए और जो देश का कामिना उसमें आपको नम्बर लगाना है आई सीक्रेटी प्लेट पीछे भी लगा लिए तो इसको इसकी पालना करना हमारा करता है अब ट्रांस्पोर्ट डिबागिन के साथ भी मिलकर के लगादार कारवाई करेंगी और इसके लावा आमजिन से भी रिक्वेस्ट है कि अगर आपकी कोई नमर में टूटी हुई है तो उसको सही करा लें जिसे की अनाउस्पोर्ट आपको कारवाई के सामना लगाटा पुले